हेलो प्यारे बच्चों, फिर से आपका ऑनलाइन क्लास में स्वागत है और हम पढ़ रहे थे हमारा Kinetic Theory of Gases, ठीक है। काइनेटिक थ्योरी चैप्टर में काइनेटिक थ्योरी लिखा हुआ बच्चों, और हम किसकी पढ़ेंगे? गैसेस के। तो गैसों का अणुगति सिद्धांत, इसे बोलते हैं KTG, ठीक है, KTG। तो बच्चों दो तरह की गैस होती हैं, हम ये पढ़ लिया था बॉयल्स लॉ, चार्ल्स लॉ, है ना। तो गैस दो तरह की होती हैं, एक होता है रियल गैस, एक होता है आइडियल गैस। रियल गैस जो होती है हमारे पास, उसकी एक्चुअल में कितना प्रेशर है, कितना टेम्परेचर है, कितना तापमान है, कितना दाब है, ठीक है, किस टेम्परेचर में उसको रख रहे हैं, कितने अणु उसके घूम रहे हैं, सारी चीज़ें होती है रियल गैस में कि वास्तव में ऐसी इसकी कंडीशन है। आइडियल गैस के अंदर कोई भी कंडीशन नहीं होती, बस ये जरूर होता है कोई भी गैस आइडियल जब होती है जब उसका प्रेशर है ना, प्रेशर माने दाब लो हो, मतलब दाब क्या हो, कम हो, और टेम्परेचर माने तापमान मैक्सिमम हो, माने अधिकतम हो या अधिक हो। तो कोई भी गैस आइडियल गैस की तरह बिहेव करेगी, कोई भी गैस आइडियल गैस की तरह बिहेव करेगी यदि कंडीशन है तो। दाब कम होना चाहिए, तापमान अधिक होना चाहिए। कम दाब और अधिक तापमान पे सारी रियल गैस जो होती है आइडियल गैस की तरह बिहेव करती हैं। तो आइडियल आप समझते हो, आइडियल होता है कि भैया मेरा आइडियल कौन है, तुम्हारा आइडियल कौन है, है ना, सबके अलग अलग आइडियल। आइडियल ऐसा बनाया जाता है जिसमें कोई भी कमी ना हो। तो आइडियल गैस के अंदर कोई भी कमी नहीं होती है, तो ये संपूर्ण तरीके से आइडियल मानी जाती है। अब आइडियल गैस के कुछ अवधारणा भी हैं, ये क्या है? तो काइनेटिक थ्योरी गैसों का अणुगति सिद्धांत के कुछ रूल्स हैं, ठीक है। तो कुछ रूल्स या पोस्टुलेट बोलते हैं इसको। तो <clears throat> पोस्टुलेट्स अवधारणा है किसके लिए? अब गैसों का अब पढ़ रहे हैं हम सही इसकी थोड़ी theory, kinetic theory of gases के जो पोस्टुलेट्स है ना, पोस्टुलेट्स ऑफ KTG, kinetic theory of gases के, ठीक है, इसकी अवधारणाएं पढ़ते हैं। ये पोस्टुलेट वैलिड है किसके लिए? आइडियल गैस के लिए ही मान्य है। किसके लिए मान्य है? आइडियल गैस के लिए, मतलब आदर्श, आइडियल गैस मतलब आदर्श गैस के लिए। वो थोड़ा थोड़ा वैलिड है किसके लिए? पार्शियली, मतलब पार्शियली किसके लिए वैलिड है? रियल गैस के लिए, ठीक है। पार्शियली मतलब थोड़ा थोड़ा रियल गैस पे भी अप्लाई हो जाती है। पार्स आइडियल गैस पे अप्लाई तो होती होती है, वैलिड है, वैलिड है, लेकिन रियल गैस के लिए भी कुछ कंडीशन में ये अप्लाई हो जाती है। तो पहला है हमारे पास, इसके लो पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंट है इसके लो, उसी से ही समझ में आएगा सारी चीज़ आगे के। जो गैस होती है कोई सी भी गैस, उस गैस के अंदर गैस देखो, कोई भी गैस है, इसमें एग्जांपल देके बता रहा हूँ, इसके अंदर गैस भरी हुई है, क्या है? गैस भरी हुई है। अब गैस के अंदर क्या होता है? मॉलिक्यूल्स होते हैं। गैस के अंदर क्या होता है? मॉलिक्यूल मतलब अणु होते हैं। अब ये अणु जो होते हैं ना, ये सेम नेचर के होते हैं, समान प्रकृति के होते हैं। गैस के सारे अणु, गैस के सभी अणु की आकृति व आकार, आकृति व आकार समान होते हैं, ठीक है। गैस के सभी अणुओं की आकृति व आकार क्या होते हैं? समान होते हैं, इक्वल होते हैं। कि जितने मॉलिक्यूल, ऐसा नहीं कोई छोटा कोई बड़ा, सब आइडेंटिकल होंगे। तो ये हो जाएगा all molecules of gases are identical. Identical means same nature, same nature के होते हैं, एक ही प्रकृति के सभी के सभी, ठीक है। कोई बड़ा कोई ज़्यादा ऐसे बोल नहीं सकते, एक प्रकृति होती है उनकी, ठीक है। पहला तो ये हो गया। अब गैस के अणुओं के बाद दूसरा जो होता है इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होता है। गैस के अणुओं के मध्य में जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होता है वो नगण्य होता है। Intermolecular forces in gases are negligible. Intermolecular force in gases between molecules भी लिख देते हैं, बिटवीन मॉलिक्यूल्स के बीच में होता है, आर नेग्लिजिबल। ठीक है, मतलब अंतराण्विक बल गैसों के अणुओं के मध्य, गैसों के अणु के मध्य अंतराण्विक बल शून्य होता है। बल या शून्य मतलब नगण्य बोल सकते हैं इसको। ठीक है, तो ये दूसरा नियम हो गया। तो पहला नियम क्या था, गैस के सभी अणु समान आकृति आइडेंटिकल होते हैं, सेम नेचर के होते हैं। दूसरा, इनके मध्य में जो मॉलिक्यूल्स होते हैं मतलब अणु होते हैं, उनके बीच में अंतराण्विक बल, अंतराण्विक बल होते हैं जो कि <clears throat> पास पास रखते हैं। ये किसको, अणुओं को। ठोस के अंदर बहुत ज़्यादा होते हैं, ठोस के अंदर क्या होते हैं, ज़्यादा होते हैं। और तीसरा है जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, गैस के अणु, के अणु पात्र में, कोई पात्र में रखा हुआ, पात्र में यादृच्छिक गति करते हैं, लगातार पात्र में लगातार यादृच्छिक गति करते हैं। तो ठीक है, तो ये हो जाएगा molecules of molecules of gas in container container constantly random motion. ठीक है, तो लगातार क्या करते हैं, यादृच्छिक गति करते रहते हैं। जैसे ये पात्र मान के चलो, ये पात्र है, इस पात्र के आपने गैस भर दी, मान के चलो इस पात्र में आपने क्या भर दी, गैस भर दी। अब गैस भर दी तो बच्चों ये रुकेगी तो है नहीं अपनी जगह पे, है ना, अपनी जगह रुकेगी क्या? एक इधर जाएगा, एक इधर जाएगा, एक इधर जाएगा, फिर ये इधर जाएगा, फिर इधर टकराएगा, फिर इधर, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे। कैसी गति हो रही है इसकी? सरल रेखा के अंदर, जो सारे के सारे जो है सरल रेखा के अंदर गति कर रहे हैं। किसमें? तो ये सारे के सारे किसमें सरल रेखा के अंदर गति करते हैं। तो मोशन ऑफ मॉलिक्यूल्स मतलब अणुओं की गति कैसी होती है? स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन मतलब सरल रेखीय गति होती है। कैसी गति होती है? सरल रेखीय गति करते रहते हैं। ये दिख रहा ना, इससे टकराया, उसने अपनी ऊर्जा आगे दे दी, फिर वो आगे टकराया, फिर और आगे टकराया, इस तरह से ये प्रोसेस कंटिन्यू जो है चलता रहता है। ठीक है, चौथा पॉइंट है, फोर्थ पॉइंट, जब ये पात्र से टकराते हैं ना तो इनकी है ना इलास्टिक प्रत्यास्थ टक्कर होती है। जब अणु, जब गैस के अणु पात्र से टकराते हैं तो इनकी टक्कर प्रत्यास्थ होती है। कैसी होती है? प्रत्यास्थ होती है। तो जाएगा molecules of gas, molecules of gas in container, in gas collides with, in gas collides with wall of container, then collision is elastic. मतलब यह जब गैस के अणु पात्र से टकराते हैं, पात्र से, पात्र से, पात्र की दीवार से, ऐसे लिखना, पात्र की दीवार, जो दीवार होती है ना चारों तरफ से, दीवार से टकराते हैं ना, तो इनकी टक्कर कैसी होती है? प्रत्यास्थ होती है। कैसी होती है? प्रत्यास्थ टक्कर होती है। तो molecules of gas in collides, gas in या molecules of gas collides with wall of container then collision is elastic. कैसी कोलिजन होती है? इलास्टिक। इलास्टिक कोलिजन समझते हो? इलास्टिक कोलिजन का मतलब होता है प्रत्यास्थ टक्कर।
क्या होती है? प्रत्यास्थ टक्कर। जो इसमें अंदर जो गतिज ऊर्जा मतलब काइनेटिक एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी और जो लीनियर मोमेंटम है, रेखीय संवेग, कैसा रहता है? पी, दोनों को दोनों क्या होते हैं? कांस्टेंट होते हैं, मतलब कंजर्व रहता है, कंजर्व्ड मतलब नियत रहता है। नियत रहने का मतलब जैसे पात्र से टकराएँगे ना, तो टकराने के बाद जैसे मान के चलो ये एक अणु है, मान के चलो एक अणु है, ये तीन चार अणु बना देता हूँ मैं ना, ये इधर गया, इधर गया, ये पात्र की दीवार से टकराया, यदि इनका वेग शुरू में यू है, कितना है? यू है, तो टकराने के बाद इस पात्र से तो अणु क्या है, ऐसे घूमेगा पीछे की तरफ, ऐसे गए, मतलब कहीं भी जाएगा दूसरी जगह, इस तरह से, इस तरह से। तो यहाँ पे इसका ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होता है, है ना। तो जो संवेग या जो गतिज ऊर्जा है इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। ऐसा नहीं कि वे पात्र से टकराने के बाद जो है इसकी ऊर्जा में कमी आएगी, नहीं, इसकी ऊर्जा में कमी नहीं आती है। तो टक्कर के बाद जो है इसकी ऊर्जा में कमी नहीं आती है। मतलब ये हुआ कि जिस स्पीड से चल रहा है ना, स्पीड जिस स्पीड से आएगा ये, मान के चलो ये जिस स्पीड से आएगा, speed will not change after collision, टक्कर के बाद इसकी चाल में कोई परिवर्तन नहीं होता है। टक्कर के बाद चाल कैसी रहती है? अपरिवर्तित। टक्कर के बाद चाल क्या होगी? अपरिवर्तित रहती है। बात समझ में आई कि नहीं? हाँ, तो ये हमने कुछ जो रूल्स पढ़े हैं, गैस के सभी अणु आकृति और आकार में समान होते हैं, ठीक है, एक सेम साइज के। गैस के अणु के मध्य अंतराणिक बल नगण्य होता है, मतलब अंतराणिक बल कि भैया उन्हें कोई एक अणु दूसरे अणु तीसरे अणु चौथे अणु जो आपस में उसे रोक नहीं पा रहे हैं, फिर भी भाग रहे हैं वो, है ना, एक जगह से दूसरी जगह भाग रहे हैं। फिर जब गैस अणु पात्र की दीवार से टकराते हैं तो इनकी टक्कर कैसी होती है? प्रत्यास्थ होती है। कैसी टक्कर होती है? प्रत्यास्थ। फिर उसके बाद molecules of gas collide with wall of container then collision elastic, मतलब एक अणु गया इस वॉल से टकराया, टकराया तो इसकी टक्कर कैसी होगी? प्रत्यास्थ टक्कर होगी, मतलब इसकी ऊर्जा में कोई भी परिवर्तन, वेग में कोई भी परिवर्तन नहीं आएगा, ठीक है।
अच्छा, अब अगला है जो molecules of gas collides with wall of container, collides with wall of container, those create pressure, those create pressure, ठीक है। किसके द्वारा प्रेशर क्रिएट हो जाता है? वॉल ऑफ द कंटेनर। जैसे मान के चलो इस तरह से, यहाँ पे एक मेरे पास क्या है, मॉलिक्यूल्स है कुछ, ये यहाँ गया, आगे गया, इस तरह से टकराया, तो टकराने के बाद क्या होगा, यदि ये एम यू से गया है तो एम यू से वापस ही ये यहाँ से आएगा एम यू से, क्यों? क्योंकि टकराने के बाद ये, अच्छा अब इससे क्या होगा, सारे के सारे जो कंटेनर हैं, कंटेनर के अंदर जो मॉलिक्यूल्स हैं, अणु हैं, वो सारे के सारे एक साथ टकराएँगे। किससे? इससे टकराए एक साथ, मान के चलो एक साथ टकराए, तो इस पे क्या होता है, इस दीवार पे, इस वॉल पे क्या लगेगा, एक दाब लगेगा। क्या लगेगा? दाब लगेगा। वो दाब क्या होता है, बल बटे क्षेत्रफल। तो बाल दाब क्या होता है, बल बटे क्षेत्रफल। तो इकाई क्षेत्रफल पे लगने वाला जो बल है वही क्या बोलते हैं, दाब बोलते हैं, इसी को तो दाब बोलते हैं। तो प्रेशर क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ कोलिजन, तो प्रेशर क्या हो जाएगा, pressure is directly proportional number of molecules, number of molecules by, uh, force of, ऐसे लिखो, force of number of molecules per unit area, ठीक है ना। तो इतना प्रेशर लगेगा, मतलब दाब है ना, दाब किसके अनुक्रमानुपाती है, इकाई क्षेत्र पर लगने वाले, लगने वाले अणुओं की संख्या, अणु की संख्या पर बल, ठीक है ना। तो इकाई क्षेत्रफल लगने वाले जो अणु की संख्या उस पर कितना बल लग रहा है, कितना उस पर प्रेशर जो है अप्लाई हो रहा है, उसे बोलते हैं दाब। कि भाई एक दीवार जो दूसरी दीवार पे दाब लगाएगा, ठीक है। और लास्ट पॉइंट है एक और, पांचवा, there is no gravity by molecules of gas. बच्चों ये गैस के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, क्या ग्रेविटी मतलब ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है क्या इन पे? There is no gravitational force, कोई ग्रेविटेशन फोर्स नहीं लगता, कोई गुरुत्वीय बल नहीं लगता, ठीक है ना, कोई भी गुरुत्वीय बल नहीं लगता भैया। गुरुत्वीय बल लगता है तो हम जो हमारे आसपास जो हैं जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं वो सारे के सारे उड़ जाएंगे ऊपर की तरफ, नीचे तो कुछ बचेगा ही नहीं। ऑक्सीजन कैसे लेंगे हम, मर ही जाएंगे फिर तो। तो कहने का मतलब यह हुआ कि कोई भी गुरुत्वीय बल नहीं लगता इस पर। नहीं तो अब देखो किसी भी कंटेनर के अंदर क्या होता है, उड़ते तो रहता है गैस के अणु, सारा सारा नीचे जमीन में जाके थोड़ी ना बैठ जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में से कंटिन्यू रखेंगे। Thank you, good bye.